इसके बारों में दो-तीन सवाल थे अगर सही वक्त है तो इन्हें अभी में बता है। कब कॉल कुल कुल कुल? ये थे बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के उपसचीव जिनोंने सवाल सुनते ही फोन कार्ट दिया। लेकिन सवाल था क्या? आदाब मैं हूँ तन्जील आसिफ और आप देख रहे हैं मैं मीडिया का सवालों से लबालब प्रोग्राम तन्जील का तरकश। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने 15 मैं 2020 को एक अधी सूचना जारी की जिसमें माध्यमिक यानी हाई स्कूल में शिक्षकों के बदस्थापन का नया मानक तयार किया गया है। इसके तहत हाई स्कूल में शिक्षक और एक परधाना ध्यापक होंगे। इसके इलावा जो आतिरिक्षक होंगे उन्हें दूसरे स्कूलों में भेज दिया जाएगा। लेकिन ये शिक्षक किन-किन विशेयों के होंगे ये जानना जरूरी है। नोटिफिकेशन के हिसाब से छे टीचर, हिंदी, अंग्रेजी, गनित, विज्ञान, समाजिक विज्ञान और दू इत्य भाषा के होंगे। सब्जेक्ट की नाम एक बार और सुन लिजिए, हिंदी, अंग्रेजी, गनित, विज्ञान, समाजिक विज्ञान और दुइत्य भाषा चार पेज की इस नोटिफिकेशन में मात्र भाषा का कोई जिक्र नहीं है साफ है कि बिहार वोड के दस्वी में अब तक मात्र भाषा एक कमपल्सरी सब्जेक्ट था जिसके अंदर हिंदी, उर्दू, बंगला और मैथली शामिल थे और एक सब्जेक्ट दूत्य भाषा था ऐसे छात्र जिन्होंने मात्र भाषा हिंदी नहीं ली उन्हें दूत्य भाषा में हिंदी लेना अनिवार्य था बाकी लोग संस्कृत, अर्बी, फार्सी और भुजपूरी में से कोई एक दूत्य भाषा को अपना सब्जेक्ट बना सकते थे यानि हिंदी पड़ना पहले भी अनिवारी था, लेकिन उसका तरीका अलग था लेकिन यहां मुद्धा हिंदी के अनिवारी होने का नहीं है दरसल मुद्धा है पूरे नोटिफिकेशन में उर्दू का कोई जिक्र ना होना जबकि उर्दू बिहार की दूसरी ओफिसियल लेंग्वेज यानि राज भाषा है और एक बड़ी आबादी की मात्र भाषा भी है नोटिफिकेशन 15 मही को आई और 2 जून को बकसर से जागरन में इसको लेकर खबर चबी लेकिन बिहार की हाई सकूलो में मात्र भाषा को हटाए जाने की बात पीछले कुछ दिनों से ही चर्चे में है उस सरकूलर को ठीक से पढ़िए तो अर्दू अब सकूलो में हाई सकूलो में कंपल सरी पेपर नहीं tema पहले जो मदड़ टंक के नाम पर वो कंपलसरी पेपर थी पेपर था अब वो नहीं रहा बलके अब वो आफशनल हो गया है आफशनल में दुट्य भाशा को उन्होंने रखा है या तो संस्क्रिट या बंगला या उर्दू एक बात ये है या और भी बहुत सी लेंबोचे दूसरी बात अब इसके नाम पर उन्होंने वाज़ तोर से लिखा है कि जो टीचर सा पॉइंट होंगे उर्दू का अलग से ट पॉइंट हो तो इसे बहुत सकते हैं बोंगलाओ या कोई दूसरी या ऊरदू है अलग से कोई उर्दू का टीचर अपॉइंट नहीं होगा यह बहुत खतरनाक बात है जिए तो एक ठीचर ही होगा उसके नाम इसक्रिट कर बंगला का या उर्दू को सवाल यह है कि क्या अ उर्दू को अब दूसरी भासा बना कर संस्कृत, अर्बी, फार्सी और भोजपूरी की कतार में खड़ा कर दिया जाएगा? चोंकि किसी भी स्कूल में अब 6 सिक्षक ही होंगे और उनमें से एक ही दूसरी भासा का सिक्षक होगा, तो सवाल ये भी है कि ये टीचर आखिर किस नेशनल एजुकेशन पॉलसी जहां एक तरफ मात्र भासा पर पूरी तरीके से फोकस्ड है वहीं दूसरी तरफ बिहार सरकार का मात्र भासा को यू अन्देखी करना समझ से पड़े है ये दुर्भागेपूर में इसलिए भी है कि एक तरफ तो जो नेशनल एजुकेशन पॉलसी है जिसकी बहुत चबचा हो रही है जिसको मतब एक एतिहासिक डोक्यूमेंट बताया जा रहा है उसमें एक तरफ मत्र भाशा और जो चेत्री भाशा है उसको इंपॉर्टेंस देने की बात कही गई है एजुकेशन के तालुक से शिक्षानी की में दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि उर्दू जो की एक मतलब दूसरी सबसे ज्यादा बोली जाजने वाली जबान है बिहार में उसको मतलब हाई स्कूल के लेवल पर खत्म किया जा रहा है तो यह अपने आप में कॉंट्रडिक्शन है दुरभागे पूर्ण होने के साथ साथ जो है यह कॉंट्रडिक्शन है क्योंकि मात्रभाशा की जो इंपॉर्टेंस रही है इस पर बहुत सारे एजुकेशनिस्ट और जो रिसर्चर्चर्ज हैं जो लेंग्वेज को ले करके और जो उसके इंपॉर्टेंस को ले करके काम करते रहें उनका मानना है कि मातर भाषा बहुत इंपॉर्टेंट है In fact, communication के लिहाज से भी आप देंकि कि बहुत सारे ऐसे research हैं वो ये बताते हैं कि कैसे मातर भाषा में या मदर टंग में या जो उसमें लोगों को जब information मिलता है तो वो उसको जादा reliable मानते हैं इन तमाम सवालों को लेकर हमने सबसे पहले बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के उपसचीव अरसत फिरोज को फोन किया जिनका signature इस अधी सूचना पड़ था दुबारा फोन करने पर भी जब उन्होंने call receive नहीं किया तो हमारे साथ ही उतकर्ष इन सवालों को लेकर बिहार के शिक्षा मंतरी कृष्ण नंदन वर्मा के पास गए शिक्षा मंतरी कृष्ण नंदन वर्मा ने कैमरे पर कुछ भी कहने से इंकार कर दिया हाला कि उन्होंने ये जानकारी जरूर दी कि उर्दू को सलेवस से हटाया नहीं गया है बलकि दूसरी भाषा की सरेनी में रखा गया है लेकिन वो ये नहीं बता पाए कि आखिर पाठी करम से मातर भाषा की सरेनी को क्यों हटाया गया उन्होंने ये भी नहीं बताया कि किन पर स्थितियों में राज की एक राज भाषा उर्दू को दूसरी भाषा की सरेनी में रखा गया नहीं इस बात का जवाब दे पाए कि इन बातों का जिक्र अधीश उचना में क्यों नहीं किया गया शायर मंजर भुपाली के शब्दों में कहें मेरी मजलूम उर्दू तेरी सांसों में घुटन क्यों है तेरा लहजा महकता है तो लफजों में ठकन क्यों है